हाय एवरीवन, आप सभी का स्वागत है एक और अनदर न्यू वीडियो में। दोस्तों, अगर आपके पास एक आधार कार्ड है और आपके आधार कार्ड में आपका डिटेल्स मिसमैच है, सुधार करना चाहते हैं, आप ऑनलाइन सुधार कर सकते हैं घर बैठे ही ऑनलाइन। लाइक आपकी आधार कार्ड में आपका फादर नेम अपडेट नहीं है या कोई महिला है, उनका शादी हो चुका है, पिताजी की जगह पर आप हस्बैंड का नाम अपडेट करना चाहते हैं, आप कर सकते हैं। साथ ही में आपका एड्रेस चेंज करना है या आप, आपकी एड्रेस बदलना है, आप ऑनलाइन कर सकते हैं। इस वीडियो में आधार कार्ड में फादर नेम या हस्बैंड नेम, साथ ही में एड्रेस चेंज करने का प्रोसेस दिखाऊंगा। जानकारी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल में आप पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे भी आपको इस तरह हेल्पफुल नॉलेजेबल वीडियो मिलते रहे। और मेरा Instagram ID Technical Mithun India screen पर शो कर रहा है, आप मैसेज कर सकते हैं, साथ में प्लीज़ फॉलो भी कर लेना। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
दोस्तों, आपको अपना आधार कार्ड में आपकी हस्बैंड नेम, फादर नेम, साथ में आपका एड्रेस अपडेट करना है या चेंज करना है तो सबसे पहले आपको आधार कार्ड का न्यू वेबसाइट में आपको विजिट करना होगा, जो कि अभी डिस्प्ले पर आप देख सकते हैं, welcome to my आधार। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्लिक करते ही आपको रिडायरेक्ट कर देगा, आपको सीधा इसी पेज पर पहुंच जाओगे। इंटरफेस कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा आपको। आपको अपना आधार कार्ड में करेक्शन करने के लिए सबसे पहले आपको लॉगिन बटन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको इंटर आधार, यहाँ पर आपका जो आधार कार्ड में आपको करेक्शन करना है वो आधार कार्ड नंबर आपको यहाँ पर इंटर करना है। और इस कैप्चा को देखने के बाद आपको same to same enter above captcha पर आपको इंटर कर देना है। नेक्स्ट आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ओटीपी जो है यहाँ से सेंड हो चुका है। यहाँ पर ओटीपी इंटर करने के बाद नेक्स्ट आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है। पर लॉगिन हो चुका है तो यहाँ पर पूरा पेज को लोडिंग होने देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा पेज यहाँ पर लोडिंग हो चुका है और हम फाइनली my आधार पोर्टल पर लॉगिन हो चुके हैं। तो दोस्तों इंटरफेस कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा और ऊपर यहाँ पर आप देख सकते हैं सर्विस। तो दोस्तों यहाँ पर आपको कई सारे सर्विस देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों आपका आधार कार्ड में करेक्शन करने के लिए आपको अपडेट आधार ऑनलाइन पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट इंटरफेस दोस्तों इस तरीके से देखने को मिल जाएगा आपको। यहाँ पर आपको करेक्शन करने का जो प्रोसेस है, प्रोसेस बताया गया है, आप चाहे तो पर रीड कर सकते हैं। Next proceed to update Aadhaar पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाता है। आपका आधार कार्ड में आपकी हस्बैंड नेम, फादर नेम या एड्रेस चेंज करना है तो एड्रेस चेंज करने के लिए आपका एड्रेस वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा है। लेकिन आपका अगर हस्बैंड और फादर नेम अपडेट करना है तो दोस्तों इसके लिए भी आपको एड्रेस आधार करेंगे। Next proceed to update Aadhaar पर क्लिक करेंगे। दोस्तों नेक्स्ट इंटरफेस इस तरीके से देखने को मिल जाता है।
और दोस्तों करेंट में जो आपकी आधार में डिटेल्स है यहाँ पर आपको करेंट एड्रेस पर देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट आपको थोड़ा सा स्लाइड डाउन करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं डिटेल्स टू बी अपडेट। आपका आधार कार्ड में आपका फादर नेम या कोई महिला है उनका शादी हो चुका है, उन पिताजी की जगह पर हस्बैंड का नाम अपडेट करना है तो केयर ऑफ पर आपको फादर नेम या हस्बैंड नेम इंटर करना है। आपको अपना हिसाब से चूज़ कर लेना है कि आपको क्या करेक्शन करना है, ठीक है। अगर फादर नेम करेक्शन करना है तो आप यहाँ पर फादर नेम लिखेंगे। अगर आपका आधार कार्ड में हस्बैंड नेम अपडेट करना है तो केयर ऑफ पर आप हस्बैंड नेम को इंटर करेंगे। यहाँ पर जो आप इंग्लिश में लिखेंगे ऑटोमेटिकली हिंदी में नीचे ट्रांसलेट हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट आपको थोड़ा सा सेलेक्ट डाउन करना है और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हाउस बिल्डिंग अपार्टमेंट, यानी आपका जो एड्रेस है आपको अपडेट करना है तो यहाँ पर आपको इंटर कर लेना है। तो दोस्तों ये एक महिला है तो महिला का हस्बैंड नेम यहाँ पर अपडेट करना है तो केयर ऑफ पर यहाँ पर हस्बैंड नेम इंटर करेंगे। तो दोस्तों आपका जो करेक्ट डिटेल्स है इंटर करने के बाद आपको एक बार रीचेक कर लेना है। नेक्स्ट आपको सेलेक्ट डाउन करना है। तो दोस्तों अभी यहाँ पर आपको अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप डॉक्यूमेंट दो तरीके से अपलोड कर सकते हैं। अगर आपकी डॉक्यूमेंट डिजिटल लॉकर में अपलोड है तो आप डिजिटल लॉकर से अपलोड कर सकते हैं, नहीं तो आप मैनुअली कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम मैनुअली करने वाले हैं, तो यहाँ पर मैनुअली में सिलेक्ट है और नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं select valid supporting document type, तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करते हैं नेक्स्ट इंटरफेस यहाँ पर कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको काफ़ी सारा डॉक्यूमेंट की लिस्ट देखने को मिल जाएगा। यहाँ से जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल है आपके पास, यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो अभी मेरे पास वोटर आईडी कार्ड है तो यहाँ से हम वोटर आईडी कार्ड को सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर वोटर आईडी पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर ओके करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर view detail and upload document पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट कंटिन्यू टू अपलोड पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आपकी मोबाइल या पीसी या लैपटॉप पर जहाँ पर भी आपका डॉक्यूमेंट है वहाँ से आपका डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट कर लेना है या और आपकी डॉक्यूमेंट जो है पीडीएफ फाइल में कन्वर्ट होना चाहिए।
फ़ोटो जो है अपलोड हो चुका है और यहाँ पर देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट अपलोड हो चुका है। आप अगर अपना डॉक्यूमेंट को अपलोड करते हैं यहाँ पर हंड्रेड परसेंट होगा। इसके बाद ये नेक्स्ट प्रोसेस आप कर सकते हैं। यहाँ पर जो फोटो अपलोड करेंगे इसका साइज कम से कम दो एम बी की अंदर होना चाहिए। Then next पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर आपको न्यू एड्रेस पर जो आप एड्रेस आपने अपडेट करना चाहते हैं और आपका पिताजी का नाम या हस्बैंड नाम जो अपडेट करना चाहते हैं यहाँ पर न्यू एड्रेस पर दिखाएगा। अगर डिटेल्स इंटर करते टाइम आपसे कोई मिस्टेक हो जाता है या मिसमैच हो जाता है तो एडिट अपडेट एड्रेस पर क्लिक करके आप दोबारा से एडिट कर सकते हैं या मिस्टेक को सुधार कर सकते हैं। नेक्स्ट थोड़ा स्लाइड डाउन करेंगे, यहाँ पर दोनों ऑप्शन को हम टिक करेंगे।
देन नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं, नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा आपको। यहाँ पर दोस्तों आपको फिफ्टी रुपीज़ पेमेंट करना होगा। नेक्स्ट यहाँ पर पेमेंट टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे। नेक्स्ट मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा चूज ए पेमेंट ऑप्शन। यहाँ पर आप चार तरीके से पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं एटीएम कार्ड से पेमेंट करेंगे तो कार्ड क्रेडिट एंड डेबिट को सिलेक्ट करेंगे। नेक्स्ट इंटरफेस आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा। कार्ड डिटेल्स इंटर करने के बाद बॉक्स में चेकआउट करेंगे। नेक्स्ट प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट आपकी अकाउंट नंबर के साथ जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड रहेगा उसी नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया गया है। यहाँ पर ओटीपी इंटर करेंगे। नेक्स्ट कंप्लीट पेमेंट पर क्लिक करेंगे। तो नेक्स्ट आपको थोड़ी देर वेट कर लेना है और तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा पेमेंट जो है सक्सेसफुल हो चुका है। चुका यहाँ पर सक्सेस देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आप एक्नॉलेजमेंट भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। एक हफ्ते के अंदर आपकी आधार कार्ड में फादर नेम या हस्बैंड नेम या एड्रेस जो भी आपने अपडेट कराने के लिए रिक्वेस्ट किया है। एक्नॉलेजमेंट पर क्लिक करते हैं। डाउनलोड का पॉपअप शो किया तो डाउनलोड अगेन पर क्लिक करते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पर पीडीएफ व्यू पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर दोस्तों हमारा एक्नॉलेजमेंट जो है ओपन हो चुका है और यहाँ पर आपको सबसे पहले आधार नंबर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर सर्विस रिक्वेस्ट नंबर मिल जाएगा, इनवॉइस नंबर मिल जाएगा, पेमेंट कितना किया आपने देखने को मिल जाएगा, डेट ऑफ पेमेंट कितना तारीख को आपने रिक्वेस्ट कर रहे देखने को मिल जाएगा और रिक्वेस्ट टाइप यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। पर अपडेट रिक्वेस्ट डिटेल पर आपको देखने को मिल जाएगा। लेफ्ट साइड में आपको पुराना जो आपकी आधार कार्ड में एड्रेस है ये देखने को मिल जाएगा। चेंज टू पर आप जो न्यू अपडेट करना चाहते हैं यहाँ पर राइट साइड में आपको न्यू अपडेट देखने को मिल जाएगा। इसी तरीके से आप अपना फोन से ही ऑनलाइन अपडेट कर सकते हैं।
दोस्तों इस वीडियो में आपको दिखाया कि आपके आधार कार्ड में आपका पिताजी का नेम या हस्बैंड नेम, आधार कार्ड की एड्रेस आप किस तरीके से ऑनलाइन घर बैठे ही स्मार्टफोन के माध्यम से चेंज कर सकते हैं या आपकी आधार कार्ड में अपडेट कर सकते हैं, इसका पूरा प्रोसेस बताया हूँ। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल में पहली बार आ रहा है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे भी आपको हेल्पफुल नॉलेजेबल वीडियो मिलते रहे। फिर मिलते हैं एक न्यू वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। तब तक अपना ख्याल रखना, सुरक्षित रहना। तब तक के लिए बाय बाय।